नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आ, जैसा कि कल बात किया था हमने कि एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें और बेसिकली करंट अफेयर अब मैं डेली शाम को 15 से 20 मिनट में पढ़ाऊंगा और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आ, इसमें सभी रेंज के क्वेश्चन रहेंगे। जो सबसे लोएस्ट जैसे B S S C inter grade का एग्ज़ाम हो रहा है उस लेवल से लेके जो UPSC लेवल है उन सभी रेंज को कवर करेंगे, क्योंकि अब जो पैटर्न है उसमें CURRENT AFFAIRS पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है और CURRENT AFFAIRS का लेवल को बढ़ाया जा रहा है। तो वन लाइनर वाले CURRENT AFFAIRS को भी कवर करेंगे और जो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन होता है उसको भी कवर करेंगे और साथ ही जो स्टैटिक पोर्शन है हम लोग उसको भी देखते हुए आगे चलेंगे। तो <clears throat> कुछ सवाल ले लेते हैं पहले और फिर हम लोग CURRENT AFFAIRS आज का स्टार्ट करेंगे। आ, सब लोग मोस्टली लोग यही सवाल लिखते हैं कि मुझे डर लग रहा है, क्या करें कैसे करें। देखिए, डर लगना स्वाभाविक है। डर तो अगर आपको नहीं लग रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी तैयारी में कुछ कमी है और आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है। अगर डर लग रहा है तो बहुत नॉर्मल है और उस चीज़ को एंजॉय कीजिए, उस प्रोसेस को। आप कुछ लोग कंफर्म कर दिए कि मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। धनंजय जी आ, नमस्कार, कुंदन जी नमस्कार, संध्या जी नमस्कार, अभय जी नमस्कार। चलिए धनंजय जी धन्यवाद, आपने लिखा कि आवाज़ क्लियर आ रही है, ठीक है। और एक चीज़ है, माइंडसेट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने एक बार पहले भी आपसे बात किया था कि एक क्रिकेट मैच का एग्जांपल देता हूँ कि साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैच था, उसमें 50 ओवर के मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 434 रन बना दिए और जब साउथ अफ्रीका टीम बैटिंग करने गई तो उनके जो कोच थे उन्होंने एक झूठ मूठ का एक सर्वे कराया पिच का कि 434 कैसे बन गया। उसके बाद उन्होंने कहा कि अरे इस पिच पे तो 500 रन बन सकते थे, ऑस्ट्रेलिया ने बहुत कम रन बनाया है, 60 रन कम बनाया है, तो हम आसानी से जीत सकते हैं। और यही बात सभी प्लेयरों के दिमाग में बैठ गई। प्लेयर के बाद मैच के बाद जो मैच आफ्टर मैच प्रेजेंटेशन होता है, उनके कैप्टन ने ये बात बोली कि हमारे कोच ने क्लियरली बता दिया था कि इस पे तो 50 रन कम बने हैं और तुम आसानी से जीत सकते हो, क्योंकि ये जो जो, जो यहाँ का मानक है उसके हिसाब से बहुत कम है। और यही चीज़ उनको जीतने में मदद की और उन्होंने जीत लिया उस मैच को। आप देखिएगा इस मैच को जाके, सब बहुत सारे लोगों को पता होगा। तो अपना माइंडसेट आसान रखिए। आपको एक एग्जाम क्वालिफाई करना है, इस एग्जाम में आपको चार किताबें पढ़नी है, उसी से एग्जाम कर आपको क्वालिफाई हो जाएगा। आपको कोई चंद्रयान नहीं बनाना है। इस बार जो वैकेंसी आई है, जैसे कि अगर बात करें BPSC की बात करें तो 400 लड़के सेलेक्ट होंगे ही, कोई ना कोई सेलेक्ट होगा 400। आप पढ़िएगा तो आप आइएगा लिस्ट में, पहले से नहीं लिखा हुआ है कि कौन उस 400 में आने वाला है। जो जितनी पढ़ाई करेगा, जो जितनी मेहनत करेगा, उसका रैंक आएगा। जो 12,000 वैकेंसी आई रही बीएसएससी की, उसमें 12,000 लोग सेलेक्ट होंगे ही।
ऐसा नहीं है कि कोई सेलेक्ट नहीं होगा यार, इस बार तो पेपर टफ आया कोई सेलेक्ट नहीं होगा। पेपर टफ और आसान सबके लिए होता है। बहुत बहुत माइन्यूट सी बात बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने इस चीज़ को पार किया, मैंने इस लेवल को पार किया है, तो मैं उस एक्सपीरियंस को शेयर कर सकता हूँ अपने कि एग्जाम से पहले मुझे भी बहुत डर लगा हुआ था, इसीलिए आपको उसमें ज़्यादा डरने की जरूरत नहीं है। Current AFFAIRS देखिए, राज आ, राज बब्बर जी नाम है शायद आपका, तो अगर यही असली नाम है तो बहुत अच्छा नाम है। और देखिए CURRENT AFFAIRS का परसेंटेज, दो चीज़ का परसेंटेज BPSC बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है आजकल। आ, पहला है आपको CURRENT AFFAIRS और दूसरा है आपको आ, पहला है CURRENT AFFAIRS और दूसरा है साइंस। इन दोनों का परसेंटेज, ये जो चार दिन बाद एग्जाम होने वाला है आप देखिएगा बहुत ज़्यादा रहेगा, तो इन दोनों पे ज़्यादा आप प्रैक्टिस करके जाइए। CURRENT AFFAIRS भी बहुत बड़ा समंदर है, साइंस भी बहुत बड़ा समंदर है, लेकिन कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, वो क्वेश्चंस में से बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ से आते हैं। BPSC 2024 के लिए कोई बैच है क्या? हाँ, BPSC 2024 के लिए सात अक्टूबर को आ, हम लोग का बैच स्टार्ट हो रहा है। आ, आप उस नंबर पे बात कर सकते हैं, seven zero seven nine two one two one two one. और रुक्मणी पब्लिकेशन का जो वेबसाइट है और, और वो उस पर आप देख सकते हैं, रुक्मणी प्रकाशन डॉट कॉम, या और ऐप है रुक्मणी प्रेप, उस पर आप देख सकते हैं। M J voice ji sir please हमें रिप्लाई जरूर दीजिएगा। क्या सवाल है आपका? आपका सवाल एक बार लिख दीजिए। इंटरव्यू के लिए क्लास हम लोग, आ, मैं इंटरव्यू के लिए जूम का सेशन करूंगा, जो लोग इंटरेस्टेड हैं। कल मैंने अपना टेलीग्राम बताया था, आ, उस टेलीग्राम पे आप कीजिएगा। मैं जूम से एक सेशन ले लूँगा। मेरा टेलीग्राम है सुपरमैन रिटर्न्स वन, ठीक है। कल मैंने अपना टेलीग्राम लिखवाया था, आपको फिर से लिखवा रहा हूँ टेलीग्राम। जो लोग इंटरेस्टेड हैं इस पर आप मैसेज कीजिएगा, आ, हम लोग उसको ज़रूर मैं जूम के माध्यम से और आपसे मैं जुड़ूंगा, ठीक है। मेंस आंसर राइटिंग के लिए मैं बताऊंगा, कोई मेंस का भी एग्जाम नहीं है, लेकिन मेंस आंसर राइटिंग में मेरी बहुत अच्छी पकड़ है, अगर अपने मुंह से अपनी तारीफ नहीं करनी चाहिए। और पिछले दो तीन BPSC मैंने जिनको इनको गाइड किया है उनके अच्छे नंबर आए हैं मेंस में, तो मैं आपको ज़रूर गाइड करूंगा। मैंने कल भी कुछ हिंट दिया था BPSC के लिए कि आपको क्या किन किन बातों पर ध्यान रखना है, जैसे कि आपको चार पाँच लाइन का पैराग्राफ लिखना है, फिर एक फ्लो चार्ट बनाना है, फिर दो चार पाँच लाइन का एक पैराग्राफ लिखना है, फिर आपको डायग्राम बनाना है। कल मैंने हिंट दिया था, एक स्पेशल मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है।
आ, बिहार एसआई के लिए भी एक बैच स्टार्ट किया है। बैच देखिए मैं उनके लिए कर रहा हूँ जो महंगी कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, और पहली बात। दूसरी बात, जिनको गाइडेंस की ज़रूरत है, जो लोग सेल्फ स्टडी कर सकते हैं सफिशियंट है, आप सेल्फ स्टडी कीजिए, सेल्फ स्टडी से बेटर बेहतर कुछ भी नहीं है। लेकिन जिनको लगता है कि उनको गाइडेंस की ज़रूरत है उनके लिए वो बैच है। चलिए तो हम लोग आज का CURRENT AFFAIRS स्टार्ट करते हैं, फिर मैं बाद में आप सवाल लूंगा, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल है, अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य कौन सा है? इंग्लिश में है, according to the report title All India Tiger Estimate 2022, which state has become the state with the highest number of tiger? कौन बताएगा? सही जवाब है मध्य प्रदेश, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसका इसके बारे में चार पांच चीजें जान लेते हैं। अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला मध्य प्रदेश है। 2022 में गणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सात सौ पचासी बाघ थे। वर्तमान 2022 के गणना के अनुसार भारत में इकतीस सौ सड़सठ है। प्रधानमंत्री ने प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूर्व होने पर कर्नाटका के मैसूर में आयोजित इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का उद्घाटन करते हुए इस गणना को जारी किया था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कुछ, इसको आप जान लीजिएगा क्योंकि ये न्यूज़ में है, इसलिए इस चीज़ को हम लोग कवर कर रहे हैं। अगला, बिहारी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये इंपॉर्टेंट सवाल है और बहुत सारे ये ट्रैप क्वेश्चन भी है। इसका आंसर बताइए सेकंड का। आ, सी लिख रहे हैं, सी गलत जवाब है इसका। इसका जवाब होगा डी, साहित्य। और बिहारी पुरस्कार क्या बिहार से संबंधित है? बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बिहारी पुरस्कार बिहार संबंधित है, नहीं, ये बिहार संबंधित नहीं है, ये राजस्थान का पुरस्कार है। चलिए इसके बारे में देखते हैं। बिहारी पुरस्कार साहित्य क्षेत्र से संबंधित है। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी से कवि बिहारी लाल के नाम के पर स्थापित किया गया। ठीक है, कवि बिहारी लाल है, ये बिहार से रिलेटेड नहीं है। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा को प्रदान किया गया है। ठीक है, ये एक राजस्थानी अवार्ड है जो हिंदी या राजस्थानी में लिखने पर साहित्य की उसमें मिलता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। है, विश्व हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या है? ठीक है, ये भी एक आसान सवाल है और ये सवाल एक्सपेक्टेड है आना।
विश्व हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या है? जल्दी कमेंट कीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। सही जवाब है 126। विश्व हैप्पीनेस इंडेक्स क्या होता है? विश्व हैप्पीनेस इंडेक्स होता है कि कितने लोग आपके यहाँ खुश हैं। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा सब वो है कि कुल 146 कंट्रीज की रैंकिंग है, भारत 126वें नंबर पे आता है। इसका मतलब हम लोग खुश नहीं है, ठीक है। और खुश क्यों नहीं है? तो खुश रहने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए? आ, ऐसी ये एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है। खुश रहने के लिए क्या आवश्यकता होती है? जो लोग लाइव हैं बताइए। सही बात है, बेरोजगार क्या खुश होगा? तो एक सबसे पहला चीज हो गया एम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, एम्प्लॉयमेंट। और एम्प्लॉयमेंट से ही सब कुछ रिलेटेड। जब आपके पास एम्प्लॉयमेंट आएगा तो आपके पास पैसा आएगा, तो आप पॉवर्टी से बाहर चले जाएंगे, ठीक है। फिर आप कपड़े अच्छे पहनेंगे। जो जो पैरामीटर्स है, बहुत अच्छा जवाब दिया रोजगार और एम्प्लॉयमेंट अगर हो जाता है तो बहुत ज़्यादा फायदा होता है किसी भी देश में। हर चीज़ एम्प्लॉयमेंट के बाद क्या आएगा आपके पास? सैलरी आएगी। सैलरी क्या हो गया आपके पास? मनी हो गया। और एक वो बात है ना कि पैसे से भगवान को नहीं खरीदा जाता, लेकिन भगवान से कम भी नहीं है पैसा, ठीक है। तो राहुल पांडे जी, शासन प्रशासन की ईमानदारी, देखिए वो वो चीज़ अभी आप स्टूडेंट हैं, हो सकता है मैं गलत बोल रहा हूँ, लेकिन उन सब चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दीजिए, अपनी तैयारी पे ध्यान दीजिए। मैं बार बार कह रहा हूँ कि कुछ भी सिस्टम हो, कुछ भी हो, बच्चे तो सेलेक्ट होंगे ना। मान लीजिए हम इस वैकेंसी की बात करते हैं तो इसमें बारह हज़ार वैकेंसी है बीएसएससी में, एक उदाहरण दे रहा हूँ मैं। दरोगा में आपको है ग्यारह ग्यारह सौ वैकेंसी है, अभी BPSC में चार सौ वैकेंसी है। तो इसमें इतने इतने बच्चे सेलेक्ट होंगे ना, ऐसा तो नहीं है कि पेपर ये बहुत ही है तो कोई सिलेक्शन ही नहीं हो रहा है। आप उस पर फोकस कीजिए, अपनी तैयारी फोकस कीजिए। जब समय आएगा आप प्रशासन में आइए, फिर प्रशासन को सुधारिए। तो इसलिए ज़्यादा अपना जो डाइवर्जन मत लाइए, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए कि मुझे मेहनत करना है। और हमेशा ऐसा हुआ है कि आ, आपकी मेहनत को ना कभी भी वो नहीं किया है कि आपने वो एक डायलॉग है ना कि ए, कि सारी जर्रे ने तुमसे मिलाने की साजिश की है, कि इतने मतलब इतने शिद्दत से तुम्हें चाहा है मैंने कि सारे जर्रे ने तुमसे मिलाने की साजिश की है। तो हर चीज़ आपकी तरफ कन्वर्ट होता है। शुरू में भगवान चेक करता है, शुरू में आपका पेशेंस भगवान टेस्ट करता है, लेकिन लास्ट में क्या होता है ना, भगवान आपको हर चीज़ मिला देते हैं। तो उतना अपने अंदर भूख लाइए कि मुझे सक्सेसफुल होना है, ठीक है।
इंडिया का रैंक इसमें 126 है। This report is produce by U N S S D N S is issued by the top country. Finland सबसे टॉप में है। इंडिया का रैंक वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम में एक सौ इकसठवां है, ठीक है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने कहा कि जो हमारा प्रेस है कितना बायस्ड है कितना अनबायस्ड है, इसी इंडेक्स से पता चलता है। तो हमारा जो प्रेस है वो कितना बायस्ड है अनबायस्ड है उस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा, आप रैंक से समझ सकते हैं कि हमारा जो न्यूज़पेपर छपता है वो किस हिसाब से छपता है, ठीक है। चलिए कुछ और रैंकिंग्स है उसको देख लीजिए। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस भारत का रैंक 8 है, ठीक है। इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी इंडेक्स में 108 है, ग्लोबल फायर पावर में 4 है, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में 13 है, ये इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 42 है, ये भी इंपॉर्टेंट है। हैनले पासपोर्ट इंडेक्स की आपका पासपोर्ट कितना पावरफुल है, आप कितनी देश जा सकते हैं, तो भारत का स्थान बहुत पीछे है, चौरासीवां है। पासपोर्ट इंडेक्स में 144 है, पासपोर्ट इंडेक्स 2023 ये दो बार टाइप हो गया है। वर्ल्ड हैप्पीनेस में 126 है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। किसान ऋण, ये किसान ऋण लिखा हुआ है, पोर्टल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ये भी बहुत ज्यादा न्यूज में था, इसलिए इस चीज को कवर किया गया है। इसका उद्देश्य किसान क्रेडिट कार्ड के तहत क्रेडिट सेवाओं में क्रांति लाना है। It aim to revolutionise, revolutionise credit services under the Kisan credit card. The portal is developed by National Informatics Centre NIC जो बोलते हैं जिसको हम, in collaboration with Department of Financial Services, ठीक है। तो इसका पहला स्टेटमेंट सही है। ये किसान क्रेडिट कार्ड के तहत क्रेडिट सेवा में क्रांति लाने के लिए कहा किया गया है कि देखिए सबसे जो वल्नरेबल है, जैसे आप बेरोजगार लिख रहे हैं तो वैसे ही सबसे वल्नरेबल जो है हमारे किसान हैं। जो किसान सबसे आपको जीने के लिए जो खाना देता है वो सबसे बुरे हालत में, इतने किसान सुसाइड करते हैं। अगर आप सब लोग तैयारी कर रहे हैं, सबको उस चीज़ का आइडिया होगा कि कितने किसान सुसाइड करते हैं भारत में, उनको कहीं से कोई फैसिलिटी नहीं मिलती। जो हमारे प्रेमचंद ने अपनी कहानी में लिखा था कि एक गरीब किसान, जब भी किसान होता है उसके साथ गरीब लगाया जाता है, तो उस चीज़ को सुधारने के लिए सरकार बहुत सारे कदम करती है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है। तो आप लोग जब ब्यूरोक्रेट बनिएगा तो कोशिश कीजिएगा। आ, मैं जब तक आ, फील्ड में पोस्टेड था मैंने कोशिश किया, ऑनेस्टली कोशिश किया कि जो मेरे एंड से हो सके, लेकिन एक आदमी बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं ला सकता, ये बहुत बड़ा समंदर है, लेकिन जितना आपके पास हो सके आप कोशिश कीजिएगा कि मैं अपने एंड से उसको इंप्लीमेंट करूं। और उससे सबसे बड़ी बात है दुआ लगती है, और दुआ जो ऐसी चीज़ है ना उसका कोई दिखता नहीं है। जैसे नहीं होता है कि भगवान की मार में आवाज़ नहीं होता, तो वैसे जैसे दुआ में आवाज़ नहीं होता, लेकिन आपका उसका इम्पैक्ट दिख जाता है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है कि इसको एनआईसी ने बनाया है, इसको कई डिपार्टमेंट ने मिलकर बनाया है। ये कृषि का चीज़ तो कृषि तो आएगा ही इसमें।
तो पोर्टल किसानों के किस, इसके लिए बनाया गया किसान डेटा ऋण से संबंधित है, किसान को आसान करने के लिए। इसमें आपको मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा बनाया गया है, वित्तीय सेवा विभाग द्वारा, पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा, मत्स्य पालन विभाग द्वारा, आरबीआई नाबार्ड के द्वारा, इतने लोगों ने मिलकर बनाया था। इसलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। ठीक, मैं कुछ कुछ बातें करता हूँ सबके। मैं कल भी बताया था कि हमारा जो दिमाग है वो स्ट्रेट चीज़ों को याद नहीं रखता है, जहाँ भी कुछ उटपटांग होता है उसको याद रखता है। आपके लाइफ में जो कुछ उटपटांग काम हुआ होगा वही याद रखता है, तो आपको याद करने का भी तरीका वही है, उसको किसी भी उटपटांग चीज़ से जोड़ दीजिए और आपको याद हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। रवांडा, रवांडा के बारे में सवाल क्यों ले रहे हैं मैं बाद में बताऊंगा। रवांडा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रवांडा एक लैंड लॉक्ड है। लैंड लॉक्ड मतलब क्या होता है, जैसे हमारा बिहार है, बिहार लैंड लॉक्ड है, हर तरफ से इसमें समुंदर से कहीं टच नहीं कर रहा है बिहार। वैसे ही क्या स्थल रुद्ध देश है जिससे होकर भूमध्य रेखा इक्वेटर गुजरती है और रवांडा की सीमा युगांडा, तंजानिया, बुरुंडी और केन्या से लगती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैं बाद में बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को पता है तो बताइए क्यों इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ कवर कर रहे हैं। किसी को पता है तो बताइए, नहीं तो फिर हम लोग आ, इस पे ठीक है। आ, इसमें दोनों ऑप्शन गलत है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी हम लोग विमेन जो परसेंटेज है हमारे पार्लियामेंट में उस पर बात कर रहे हैं और विश्व में सबसे ज़्यादा विमेन का प्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन है वो रवांडा में ही है, ठीक है। इसलिए रवांडा के बारे में चार लाइन और आप पढ़ के जाइएगा इंटरव्यू, मेंस और पीटी सब में। क्यों? क्योंकि रवांडा में सबसे ज़्यादा है, इकसठ परसेंट है। इंडिया में कितना है? Rwanda is a landlocked country in the Great Rift Valley of Central Africa where the African Great Lakes regions and Southeast African converges. ठीक है, located a few degree south of the equator. Equator से थोड़ा सा नीचे है ये, ठीक है, इक्वेटर पार नहीं करता। Rwanda is border by Uganda, Tanzania, Burundi and Democratic Republic of Congo. ठीक है, क्यों हम लोग इस चीज को पढ़ रहे हैं? क्योंकि रवांडा में सबसे ज्यादा महिलाओं का प्रतिनिधित्व है, इकसठ परसेंट है। ठीक, इस चीज को हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं। इंडिया में कितना है? इंडिया में पंद्रह परसेंट है लोकसभा में और तेरह परसेंट है राज्यसभा में। पंद्रह परसेंट है लोकसभा में और तेरह परसेंट है राज्यसभा में। जो लोग गांव से जुड़े हुए हैं उनको पता होगा मुखिया पति क्या होता है। विमेन रिजर्वेशन देने के बाद मुखिया पति कॉन्सेप्ट आ जाता है। तो मुखिया पति जिसको पता है एक लाइन में कमेंट करके बताइएगा, तब तक हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ध्रुवास्त्र मिसाइल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ध्रुवास्त्र सबसे पहले आपको पता है कि नहीं पता है? यह एक लंबी दूरी का सतह से सतह पर मार करने वाला हेलीकॉप्टर पर एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। दागो और भूल जाओ मिसाइल की न्यूनतम सीमा 500 मीटर और अधिकतम 7 किलोमीटर है। ठीक है, किसको किसको पता है ध्रुवास्त्र मिसाइल के बारे में?
इसका सिर्फ दो नंबर सही है, ठीक है, पहला स्टेटमेंट गलत है। ये सरफेस टू सरफेस नहीं है, ये एयर टू सरफेस होता है। कितने तरह के मिसाइल होते हैं? मिसाइल होता है एक सरफेस टू एयर होगा, ठीक है, सरफेस से मिसाइल को लॉन्च किया, हवा में मारेगा, ठीक है, ये सरफेस टू एयर हो गया, सरफेस टू एयर। एक हो गया एयर टू एयर हो गया, हवाई जहाज से ही जा रहे हैं और हवाई जहाज से मार दिया आपने, ठीक है। तीसरा होता है आपको आ, सरफेस टू सरफेस, सरफेस से ही लेके सरफेस पे मार दिया आपने, ठीक है। और ये मिसाइल प्रोग्राम कब शुरू किया गया था? ये मिसाइल प्रोग्राम आपको शुरू किया गया था, एक प्रोग्राम था 1983 में, integrated guided develop missile development programme, ठीक है, integrated integrated guided missile development programme, ये 1983 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इसके तहत पांच मिसाइल बनाए गए थे, उनको याद करने का तरीका है पटना, वाह किसी ने लिख दिया, इरफान जी ने, पटना आपको याद है तो आपको पांचों मिसाइल याद हो जाएंगे। P A T N A, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश, ठीक है, ये पांच मिसाइल इसके तहत बनाए गए थे। आ, रानी जी मैं मेंस के लिए एक पर्टिकुलरली चार पांच वीडियो में क्लास लूँगा और आपको जिससे सही में मदद मिलेगा। आ, मैंने पहले भी कहा है कि मेंस में मेरी पकड़ थोड़ी अच्छी है जो मुझे फील होता है, क्योंकि मेरे मेंस में दोनों जीएस में 300 में से मेरे पास मेंस का आरटीआई वाला कॉपी है, 200 प्लस नंबर आया था दोनों जीएस में, मतलब 200 प्लस 200 प्लस, तो थोड़ी पकड़ मेरी अच्छी है कि मेंस में आंसर राइटिंग कैसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये एक हेलीकॉप्टर प्रक्षेपित एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। ये कम दूरी की हवा से सतह पर मार करने वाला मिसाइल है। ये रक्षा अनुसंधान विकास डीआरडीओ द्वारा बनाया गया है। ध्रुवास्त्र वायुसेना का हेलिना के संस्करण में आएगा। ये इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर से सुरक्षित है और जो लॉन्च से पहले लॉक मोड में काम करता है। दागो और भूल जा मिसाइल, मतलब इसको फायर कर दिया, इसका लॉक करके इमेज और सीधे वहां जाके मार देगा ये, ठीक है, इसको गाइड नहीं करना पड़ेगा।
कई फिल्मों में देखा था कि सलमान खान की फिल्म थी, उसके पीछे वो गाइड कर देते हैं और बेचारा भागता रहता है और वो कैसे उस पर अटैक करता है, ठीक है। दागो और भूल जाओ मिसाइल की न्यूनतम सीमा 500 मीटर और अधिकतम 7 किलोमीटर होती है, मतलब ये 500 मीटर से लेकर 7 किलोमीटर तक में मार सकता है। इसे 4 किलोमीटर तक की ऊंचाई से लॉन्च किया जा सकता है। जो हेलीकॉप्टर आपका हवा में उड़ रहा है उसको 4 किलोमीटर तक की ऊंचाई से ये उड़ सकता है, ठीक है। ये सभी प्रकार के मौसम, दिन या रात के दौरान विभिन्न प्रकार के इलाकों में, रेगिस्तान, सब जगह काम करेगा। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, इसमें है आपको पर्युषण पर्व निम्नलिखित में से किस धर्म से जुड़ा है? ये जैन धर्म से जुड़ा है, ठीक है। ये अभी न्यूज़ में है क्योंकि अभी स्टार्ट हुआ है सितंबर में पर्व और इसीलिए इस चीज़ को हम लोगों ने कवर किया है। अब जैन धर्म के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। Paryushan Parv is a significant festival in Jainism observed by both Digambar and Shwetambar. Digambar Shwetambar में अंतर जानते हैं आप लोग क्या होता है? दिगंबर बोलता है कि आसमान ही मेरा कपड़ा है, तो वो लोग नंगे घूमते हैं, मतलब कपड़ा नहीं पहनते हैं। और श्वेतांबर बोलते हैं श्वेत कपड़ा पहनेंगे, व्हाइट, ठीक है। तो यहां से याद रखिएगा दिगंबर और श्वेतांबर में। इस पर्व में इनको उपवास, तपस्या, ध्यान, आत्मचिंतन, आत्मशुद्धि का लक्ष्य और भविष्य के अपराधों से बचने के लिए शपथ लेना शामिल है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। और ये अभी न्यूज़ में है, it was in news, इसलिए हम लोग इस चीज़ को कवर कर रहे हैं। आ, इस ध्यान से मुझे याद आया कि आप लोग एक ध्यान जरूर कीजिएगा, मतलब दो ध्यान जरूर कीजिएगा। एक तो है आपको भ्रामरी, भ्रामरी आपके दिमाग का जो सेल होता है ना उसको बहुत मदद करता है। इसको आप गूगल पे, यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा, बाबा रामदेव का भी अच्छा है। और अनुलोम विलोम जो है, इन दोनों से क्या होता है, अनुलोम विलोम से क्या होता है कि हमारा शरीर बैलेंस होता है। जो दो हमारे शरीर में ठंडा और गर्म है उसको बैलेंस करते हैं तो हमारा शरीर डिसीजन सही ले पाता है। तो जिनका अभी पीटी देना है वो लोग जरूर 10-15 मिनट कीजिए, लेकिन जरूर इन दोनों ध्यान को कीजिएगा, ठीक है। आ, लक्ष्मी जी, इसके बाद मैं संभवतः कल क्लास लूँगा, जिसमें बात करूंगा कि अगले पाँच दिन में क्या कीजिए जिससे आपके नंबर पाँच छः नंबर बढ़ सके। और तो नंबर नहीं बढ़ा पाएंगे, लेकिन जितना आपका स्कोर है पाँच छः नंबर बढ़ाने के स्ट्रेटजी पे मैं कल बात करूंगा, ठीक है। क्योंकि ये CURRENT AFFAIRS क्लास, इसको डाइल्यूट नहीं करना चाहते हैं, इसको मैं जल्दी ही खत्म करने की कोशिश में लगा हूँ। World federation for medical education के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये एक वैश्विक संगठन है जो दुनिया भर में चिकित्सा शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए समर्पित है। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को डब्ल्यू एफ एफ द्वारा मान्यता प्राप्त की गई, ठीक है। ये इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि अभी भारत को आ, इसमें जो भारत का है नेशनल मेडिकल काउंसिल, इसको इस, इनके द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है। नॉट लिखा हुआ गलत है, इसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है। और इसके कारण क्या होगा कि जो दुनिया का स्टैंडर्ड है उसी स्टैंडर्ड में भारत के भी जो मेडिकल कॉलेज हैं वो आ जाएगा।
ठीक है, 1972 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था ये डब्ल्यू एफ एम ई का, और ये एक और ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्वालिटी ऑफ मेडिकल एजुकेशन को सपोर्ट करता है। और भारत में लगभग 706 मेडिकल कॉलेज हैं और सभी को ये आ, उससे अप्रूव करेगा, जिससे कि बाहर बिहार मतलब भारत के लड़के बाहर भी जाएंगे बच्चे तो उनको मान्यता मिलेगी, और बाहर के बच्चे जब भारत आएंगे तब उनको मान्यता मिलेगी। आ, सर डेली CURRENT AFFAIRS की क्लास लाइव, मैं डेली CURRENT AFFAIRS की क्लास करूंगा रानी जी, अब शुरू कर दिया है मैं। रात को मैं 10 से 11 टाइम सिर्फ आप लोग के लिए मैंने रखा है कि मैं डेली आपसे CURRENT AFFAIRS और एग्जाम स्ट्रैटेजी पे बात करूंगा आधे घंटे के लिए। आज थोड़ा टाइम एक्सीड हो जा रहा है क्योंकि आपसे ज़्यादा बातें करने लगा हूँ मैं, नहीं तो मैं। Which state launched mobile van program for to promote natural farming? आ, किस राज्य ने मोबाइल वैन प्रोग्राम को प्राकृतिक खेती के लिए बढ़ावा दिया है? इसका जवाब कौन बताएगा? नहीं, आसाम गलत है, हिमाचल प्रदेश। नेचुरल खेती आज के डेट में बहुत पीक पे है और इसको प्रमोट करने के लिए हिमाचल प्रदेश के कृषि विभाग ने प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना के तहत मोबाइल वैन कार्यक्रम स्टार्ट किया गया है। बिहार में भी ज्ञान वाहन नाम से इसको स्टार्ट किया जा रहा है अभी, ठीक है। इसका उद्देश्य पर्यावरण अनुकूल और प्राकृतिक कृषि पद्धतियों को आगे बढ़ाना है। ये पहले अभी क्या हो रहा है, हम लोग इतना फर्टिलाइजर डाल दे रहे हैं ना, सॉइल में एन पी के होता है, आपको 3 फर्टिलाइजर होते हैं, इसका रेशियो मेंटेन होना चाहिए। इसके रेशियो में अगर गड़बड़ होगा तो सॉइल की कंडीशन खराब होती जाएगी। हम लोग इतना फर्टिलाइजर डाल रहे हैं कि सॉइल जो हमारा डिके होते जा रहा है और उसकी जो उत्पाद है हमारी कम होते जा रही है, और जो खाना हम लोग जो फल खा रहे हैं, सब्जी खा रहे हैं, उसके में भी जो उसकी क्वालिटी है वो घटते जा रही है। तो इसीलिए इसको प्रमोट करने के लिए बिहार में भी हम लोग ज्ञान वाहन लॉन्च कर रहे हैं और हिमाचल प्रदेश द्वारा आपको मोबाइल वैन प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे बिहार पे टिक करने लगते हैं तो वो उससे आप बाहर निकलिएगा, क्योंकि देखा गया है कि पिछले कुछ BPSC में जब भी ऐसे सवाल पूछे गए हैं उसमें से दूसरे राष्ट्र राज्य का ही नाम होता है। बिहार पे टिक लगा के मत आ जाएगा, जब भी किसी योजना प्रोग्राम का नाम हो तो बिहार पे टिक लगाने की बहुत गंदी आदत है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने किस राज्य में जल निकाय पर चलने वाले क्रूज जहाज़ों पर प्रतिबंध लगाया है? मतलब जो वहाँ पे जल निकाय हैं उस पर क्रूज जहाज चलते थे, जिससे कि वहाँ के जो इकोसिस्टम उस पर फर्क पड़ रहा था। ये मध्य प्रदेश में किया गया है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने पर्यावरण संबंधित चिंताओं का हवाला देते हुए भोपाल के ऊपरी झील सहित मध्य प्रदेश के जल निकाय पर चलने वाले क्रूज जहाज पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है और ध्वनि प्रदूषण हो रहा था जिसके कारण से ये हो रहा था, ठीक है।
Asia Prashant forum, Asia Pacific forum के बारे में क्या सही है? Institutions that partially comply with the Paris principle and for granted associate membership, it addresses some of the most serious environmental challenge in Asia Pacific region. ठीक है, इसके बारे में किसको किसको पता है एशिया पैसिफिक फोरम के बारे में? To be admitted as a full member of National Human Right Institution must fully comply with the international standard of Paris principle. ठीक है, ये ह्यूमन राइट से संबंधित है और इस सवाल में जो लिखा हुआ है आपको, जो दूसरा ऑप्शन है ये है आपको एशिया प्रशांत क्षेत्र में पर्यावरण से नहीं है, एशिया प्रशांत ह्यूमन राइट। ह्यूमन राइट आज के डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी को भी अपना राइट मिलना चाहिए। मैं, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जैसे किसी के साथ जेल में अगर जाती होती है तो लोग ह्यूमन राइट फॉर्म पर जाते हैं और ह्यूमन राइट सीरियसली उस पर कदम उठाता है। तो कई बार ऐसा हुआ है कि ह्यूमन राइट फॉर्म ने एक अच्छा काम किया है। तो ह्यूमन राइट फॉर्म से संबंधित है और इसमें पेरिस प्रिंसिपल के जो है उसको कंप्लाई करना होता है। ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है, ये बहुत लंबा नाम है इसका, है आपको पेट्रीगोट्रियांगल इंटरमीडिसा। इसके बारे में किसने किसने सुना है? जिसने सुना है जल्दी मैसेज करके बताइए। पेट्रीगोट्रियंगला इंटरमीडिसा, इस नाम को जान लीजिए, ये सवाल जरूर आने वाला है। बंगाल में एक मछली मिली है जो इस प्रजाति की है। ठीक है, तो ये सबसे पहले क्या है, ये फिश से रिलेटेड है। ये बंगाल में आपको ये मछली खोजी गई है। तो इसके नाम को पढ़ने में फिर से थोड़ा टफ नाम है, पेट्रीगोट्रियंगला इंटरमीडिया। ठीक है, इज ए आमतौर पर गार्न गार्नेट्स या सी रॉबिन्स के नाम से जाना जाता है। ये ट्राइग्लिडे परिवार से संबंधित है। ये मछली के नमूने विभिन्न पहलू में मिले हैं और भारत में अब तक रिपोर्ट के जिसके चौथी प्रजाति मिली है। और ये पूरे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा इसकी खोज की गई है, जिसकी स्थापना 1916 में की गई थी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, तो ये ठीक है। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मैं इसमें आगे बताऊंगा, इससे दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं। ये क्या चीज़ है? ये भारत में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में सर्वोच्च मान्यता में से एक होगी। ठीक है, सरकार के लिए काम करने वाले वैज्ञानिकों को छोड़कर भारत में काम करने वाले सभी वैज्ञानिक पुरस्कार के पात्र होंगे। ये पुरस्कार अन्य राष्ट्रीय पुरस्कार के बराबर प्रदान की जाएगी। ऊपर दिए गए कथन कितने कथन सही हैं ये बताइए। किसने सुना है इसके बारे में?
बताइए, सुना है तो आपने? देखिए यहाँ सवाल जो पूछा गया कितने कथन सही है, मतलब नंबर ऑफ स्टेटमेंट, ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है। ये अभी कुछ स्टेट पीसीएस ने इंट्रोड्यूस किया है, हो सकता है सर बिहार में भी आए। ये संख्या पूछ रहा है कितने कथन सही है, एक सही है कथन, दो सही है, तीन सही है। ये नंबर नहीं पूछ रहा कि एक नंबर सही है, दो नंबर सही है, कितने कथन संख्या पूछ रहा है। इसमें से दो कथन <clears throat> की संख्या सही है। जैसे कि भारत में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में सर्वोच्च मान्यता जैसे होगा, जैसे कि लोग साइंस में अगर अच्छा काम कीजिएगा तो उसमें आपको भारत में जो पुरस्कार मिलेगा उसका नाम होगा राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, ठीक है। इसमें सरकार के काम करने वाले वैज्ञानिकों को छोड़कर, इसमें सरकार ऐसा नहीं है सभी वैज्ञानिक इसके लिए पात्र होंगे। ये पुरस्कार अन्य राष्ट्रीय पुरस्कार के बराबर प्रदान किया जाएगा। हाँ, ये भी सही है कि ये अन्य राष्ट्र जो राष्ट्रीय पुरस्कार है तो उसके बराबर में प्रदान किया जाएगा, ठीक। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है, ये इसके बारे में पढ़ लीजिए। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार में भारत में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार मतलब इनोवेशन के क्षेत्र में दिया जाएगा। ये पुरस्कार चार क्षेत्र में दिए जाएंगे। एक का नाम होगा विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर एवं विज्ञान टीम, ठीक है। इंग्लिश में है विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर एवं विज्ञान टीम, ठीक है। और इसके बाद एक और सवाल बनता है कि विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, कौन बताएगा और क्यों मनाया जाता है? दोनों चीज़ का जवाब मुझे चाहिए। क्यों मनाया जाता है? एक मिनट रुक जाइए, इसमें कुछ ये सर सीवी रमन का जन्मदिन नहीं था। सर सीवी रमन ने इस दिन रमन इफेक्ट की खोज की थी, ठीक है। ये सवाल आ चुका है कि 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, क्यों? क्योंकि सन सर सीवी रमन का जन्म दिवस था। नहीं, इस दिन उन उन्होंने रमन इफेक्ट की खोज की थी। ये ट्रिकी क्वेश्चन है, इसलिए इससे रिलेटेड था तो मैंने यहाँ पे कवर कर दिया, ठीक। 28 फेब को मनाया जाता है सर सीवी रमन। कभी मौका मिलेगा तो इनकी जीवनी पढ़िएगा। ने रमन इफेक्ट की खोज की थी इसी दिन, रमन इफेक्ट की खोज की थी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिनको नहीं पता था जान लीजिए। अभी भी कुछ लोग बर्थडे लिख रहे हैं, बर्थडे गलत जवाब है, ठीक है। अब ये भी पेरोविक्साइट के बारे में जानिए। पेरोविक्साइट क्यों न्यूज में है ये बता दूंगा, क्योंकि ये सोलर को रिप्लेस करने वाला सोलर पैनल है। ये आ, ये उच्च दक्षता वाले वाणिज्यिक फोटोवोल्टेइक के लिए संभावित सस्ती आधार सामग्री के रूप में मान्यता प्राप्त है। ये दृश्यमान से लेकर पराबैंगनी तक के तरंग को, प्रकाश को कुशलतापूर्वक, इंग्लिश में देख लीजिए कि ये आपको Potential inexpensive base material for high efficiency commercial photovoltaic, मतलब सोलर के हम लोग में जा रहे हैं, सोलर एक अल्टरनेटिव है और उसमें ये एक जो पेरोक्साइड जिसका हुआ है ये एक सस्ता उसका अल्टरनेटिव है, ठीक है। और they can be effectively absorb, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है, ठीक। पेरोक्साइड सामग्री का वर्क एक समान है और ये जो है, ये तरंगे जो हैं ये आपको विजुअल से नियर इंफ्रारेड के में करता है और ये सही जवाब है विजुअल से इंफ्रारेड, लेकिन इसके बारे में जान लीजिए क्योंकि ये सवाल आ सकता है, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ठीक। इथेनॉल आज का आखिरी सवाल है। इथेनॉल एक कृषि उप उत्पाद है जो चावल की भूसी या मक्का जैसे स्रोतों से प्राप्त होता है। यह अधिक पूर्ण दहन में सहायता करता है, उत्सर्जन कम करता है और ईंधन को पर्यावरणीय प्रदर्शन में पर्यावरणीय प्रदर्शन में सुधार करता है। मेरा मीडियम में इंग्लिश है, इसलिए मैं हिंदी में कभी कभी कुछ मिस्टेक कर सकता हूँ। और 2030 तक भारत में सभी वाहनों में ई ट्वेंटी पेट्रोल में 20 परसेंट इथेनॉल संगत सामग्री होगी। इसका जवाब जो बताएगा मेरी तरफ से जब मिलेंगे तो मैं एक पेन गिफ्ट करूंगा, मैं नाम नोट कर लूंगा, पेन गिफ्ट करूंगा। पंद्रह का जवाब बताइए, कौन कौन जवाब दे सकता है पंद्रह के बारे में? नहीं, सी गलत है, सी गलत है। यहाँ जो 2030 लिखा हुआ है ये 2025 तक का टारगेट है, इसलिए ये जो है आपका ऑप्शन ये वाला ये है, ठीक है। कितने कथन सही हैं? तो दो कथन सही हैं, केवल दो कथन सही हैं, ठीक है। बी ऑप्शन ही वन और टू दोनों सही है, ठीक। तो बी ऑप्शन होगा इसका। कथन एक और दो सही है। इथेनॉल एक कृषि उत्पाद में जो मुख्य रूप से चीनी और प्रसंस्करण में प्राप्त होता है, जो चावल की भूसी या मक्का जैसे अन्य स्रोतों से प्राप्त किया जाता है। इथेनॉल में ऑक्सीजन होता है, अधिक पूर्ण दहन में करता है। और 2022 तक दस प्रतिशत का हमने वो एम था हमारा पा लिया है और पच्चीस छब्बीस तक हमारा बीस परसेंट का एम है, इसको हमें पाना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। और जितनी भी शराब की फैक्ट्रियाँ थी बिहार में, जब मद्य निषेध हो गया तो वो लोग इथेनॉल ही बना रहे हैं और इथेनॉल का फ्यूचर बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक। तो ये आज का CURRENT AFFAIRS हो गया, ये बैच का कुछ डिटेल्स है। और अब मैं आपके सवाल लूँगा पाँच मिनट, फिर हम लोग कल मिलेंगे इसी टाइम पे, ठीक। लंबा हम लोग सेशन को नहीं खींचना चाहते हैं। और लक्ष्मी रतन जी मेरा नाम नोट रखिएगा। लक्ष्मी रतन जी आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो मैं आपसे मिलूंगा। बहुत अच्छा लगता है जब किसी कोई thank you कहता है कि सर आपके कारण मेरा सिलेक्शन हुआ। और मैं चाहता हूँ सबका सिलेक्शन हो, हम सब में बहुत पोटेंशियल है, हम सब में इतनी पोटेंशियल, हम अपनी पोटेंशियल को पहचानते नहीं है, यही गलती है हमारे साथ। हमने अपने आप को इतना अंडर एस्टिमेट करके रखा हुआ है, इतना अंडर एस्टिमेट करके रखा हुआ है कि हमको लगता है कि जीवन में कुछ भी आसानी से मिल जाए हम जी लेंगे। उसमें थोड़ा सा अपना कदम बाहर निकालिए कंफर्ट जोन के, बहुत बहुत चीज़ पा सकते हैं आप, अथाह आप में पोटेंशियल है।
एम जे जी, मेरी उम्र 35 है, मैं सी ए ड्रॉप आउट हूँ। मैंने भी 35 साल की उम्र में BPSC का एग्जाम की तैयारी शुरू की थी, तो आप भी कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अपने अंदर हिम्मत जगाइए कि मुझे करना है, एक साल में करना है। अरे 22 साल का लड़का एग्जाम क्वालिफाई कर लेता है, UPSC 22 साल के लड़के एग्जाम क्वालिफाई कर ले रहे हैं, कैसे कर ले रहे हैं? 22 साल में मुझे याद है कि मुझे पता भी नहीं था कि UPSC का एग्जाम क्या होता है, मैं इतना अनजान था चीज़ों से। सर रेगुलरिटी कैसे मेंटेन करें? आदित्य जी, रेगुलरिटी मेंटेन करने के लिए आंख बंद कीजिए और अपने माता पिता को इमेजिन कीजिए, रेगुलरिटी आ जाएगी। उनसे बड़ा मोटिवेशन कहीं से नहीं है। मैंने यही किया था, मैं हमेशा आंख बंद करता था, इमेजिन करता था कि जिस दिन मेरा रिजल्ट आएगा मैं फ़ोन करूँगा, बोलूँगा पापा प्रणाम, आ, मेरा हो गया सिलेक्शन, मैं SDM बन गया हूँ। और ये सोचते ही मेरे शरीर में एक अलग से एनर्जी, जो एड्रेनलिन होता था वो सिक्रेट होता था और फिर से मैं जाग जाता था। तो ये कीजिए, सबसे अच्छा है। उनको ही, उनको तो रिटर्न देना है ना, जिन्होंने हमारे लिए इतना सेक्रीफाइस किया है कि हर चीज़ पेरेंट्स ने सेक्रीफाइस किया हुआ, वो हमेशा आप पे डिपेंडेंट है। आप अच्छा पोस्ट ले आएंगे ना, उनका जो अभी से जितना उम्र है ना, जितना उन्होंने सेक्रीफाइस किया आपके लिए 25 साल 30 साल, वो फ्रूटफुल हो जाएगा। वो सही में वो, वो मतलब क्या करेंगे अपने, उनका, उनकी उम्र बढ़ जाएगी। तो उनके लिए कुछ कीजिए। अजीत जी, बिगनर कैसे स्टार्ट करें? सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी से बेटर कुछ नहीं है। और उसके बाद ग्रेजुअली जो बुक्स मैंने बताई हैं आप उसको पढ़िएगा। ल्यूसेंट की बुक हो सकता है अच्छी हो, लेकिन मेरे रिव्यू में ल्यूसेंट की बुक अच्छी नहीं है। ल्यूसेंट में आपको याद करना पड़ेगा, आपकी ब्रेन की कैपेसिटी है कि आप पूरा किताब याद कर लें। जब तक किसी चीज़ को आप समझेंगे नहीं कि ये क्यों घटना घट रही है, इकोनॉमिक्स में ऐसा क्यों हो रहा है कि जीडीपी से हम जीएनपी क्यों पढ़ रहे हैं, हम इन्फ्लेशन क्यों पढ़ रहे हैं, इन्फ्लेशन क्या होता है। इन्फ्लेशन मैं आपको साधारण से एग्जाम्पल देके बताता हूँ, आपको आज के बाद नहीं भूल भूलेंगे। मैगी पहले दस रुपए की मिलती थी, अब मैगी बारह रुपए की मिल रही है, ये इन्फ्लेशन है। दो रुपये सामान महंगा हो गया, वही मैगी है, वही सब कुछ है, दो रुपये महंगा हो गया। तो कोई भी चीज़ महंगी होती है इन्फ्लेशन होता है, सस्ती होती है डिफ्लेशन होता है। यही तो है इकोनॉमिक्स। अगर आप लूसेंट की किताब उठाइएगा, आप रटिएगा डेफिनेशन, तो आप चीज़ों को समझ लीजिए, कोई भी चीज़ों को समझ लीजिए, आपको फिर दिमाग से नहीं निकलेगा। आपको मूवी की कहानी जब फिल्म देख के आते हैं, आपने दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, आज से 25 साल पहले 20 साल पहले फिल्म देखी होगी, लेकिन आपको अभी भी याद है, उसका कोई कहानी पूछेगा आप बता दीजिए। क्यों? क्योंकि उसमें एक डायरेक्टर ने आपको इस तरीके से दिखाया कि आपको एक एक करके चीज़ें आपके दिमाग में लेयर बाय लेयर बैठती गई। तो वैसे ही कोई भी चीज़ आप सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आप अच्छे टीचर से अच्छे गाइडेंस में पढ़ते हैं तो लेयर बाय लेयर आपके दिमाग में चीज़ें बैठा देता है कि आपको फिर चीज़ें नहीं याद करनी पड़े। लेकिन ऐसे ही इम्पॉसिबल है कि आप ल्यूसेंट याद कर जाइए। अगर आप याद कर सकते हैं, आप में क्षमता है तो बहुत अच्छी बात है।
दरोगा के लिए भी हमने एक अपना मेंटरशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया, आप उसको देख सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं गाइडेंस के लिए तो। रमेश जी डेली आप सोचते हैं नहीं पढ़ पाते हैं तो आप ये सोचिए कि उम्र कैसे कटेगी। धीरे धीरे बहुत टफ है फेलियर का बोझ लेके जीना, और जिस दिन सांसें खत्म होंगी उस दिन रिग्रेट होगा कि मैंने बर्बाद कर दिया, इस जीवन को बर्बाद कर दिया। जैसे नया फ़ोन लेके आते हैं, गिर के टूट जाता है, बड़ा दुख होता है यार फ़ोन को यूज़ नहीं किया, फ़ोन टूट गया, ख़राब हो गया। वैसे जीवन बर्बाद कर दीजिएगा। वो इस कदर निभाओ अपने किरदार को कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजते रहें, मतलब आपके जाने के बाद भी तालियां बजते रहें, इस कदर निभाइए। उसके लिए करना क्या है, एक साल कड़ी मेहनत करनी है और कुछ नहीं करना है, पूरा जीवन आसान हो जाता है। एम जे जी मैं मिलूंगा आपसे, कुछ अच्छा रिजल्ट लाइए, पीटी का रिजल्ट लाइए, मैं आपसे ज़रूर मिलूंगा। ठीक है, तो आज का सेशन को हम लोग यहीं रोकते हैं और कल फिर मिलते हैं हम लोग। ठीक, चलिए गुड नाइट। आ, कैसा लगा क्लास ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। कुछ लोग को लिख रहे हैं अच्छा लगा तो कमेंट कीजिएगा, उससे मेरा मोटिवेशन आता है क्योंकि मैं दिन भर थकने के बाद रात में समय निकाल रहा हूँ कि मैं आपसे इंटरेक्ट कर सकूँ, तो वो आपका जो कमेंट है वो मेरे लिए एनर्जी की तरह काम करेगा कि नहीं जो मैं कर रहा हूँ उससे किसी को फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, जो भी आपका बिल्कुल फेयर लिखिएगा, आपको अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा, कुछ सुधार करने की ज़रूरत है मैं सुधार करूँगा क्योंकि आपसे ही सीखना है। ठीक, चलिए ओके, गुड नाइट, कल मिलते हैं दस बजे।